प्यारे साथियों को नमस्कार। मित्रों, स्वागत है एक बार फिर से आपका raithan में। देखिए, हम लोगों ने पीछे आप लोगों को दो दस मिनट के शो दिए थे मैंने। एक में हम लोग पशु गणना, बीसवीं पशु गणना के बारे में बहुत विस्तार से हमने चर्चा की थी, लेकिन समय हमने कम लिया था। फिर उसके बाद तुलनात्मक की कौन से पशु कितना प्रतिशत है राजस्थान की पशु संपदा में और भारत में उसका कौन सा स्थान है, ये सब बातें करने के बाद अब हम एक एक गाय लेंगे, गाय की नस्ल, फिर भेड़ की, फिर बकरी की, इस तरह भेड़ हम लोग तीन चार दस मिनट के शो देंगे आप लोगों को और कंप्लीट पशु संपदा आप लोगों के साथियों दिमाग में होगी और अच्छे तरीके से आप लोग पेपर हल करके आएंगे और अच्छा आप लोगों का रिवीजन हो जाएगा। ये पीडीएफ आप लोगों को प्राप्त करने के लिए, अपडेट प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें। हाँ, और जी हाँ, raithan के ब्रह्मास्त्र नोट्स आप पढ़ें तो आप लोगों के लिए फ्री स्टडी मटेरियल में डाल दिए गए हैं। raithan का ऐप डाउनलोड करेंगे, कोई चार्ज नहीं है। फ्री स्टडी मटेरियल में जाइए और जाने के बाद आराम से पढ़िए, देखिए और लगे कि raithan का जो मैटर है वो मैटर तो वही होता है, लेकिन लिखने की कला राजस्थान में एक अलग है और एक अपना अलग स्थान रखता है। आप प्रत्यक्ष को प्रमाण का आवश्यकता नहीं, जाके देखिए और उसके बाद फिर आप लोग नोट्स ऑर्डर करके मंगवा सकते हो ताकि ये समस्त नोट्स आप लोगों को वहां मिल जाए। देखिए साहब, आपको मैंने पढ़ाया था, दोबारा फिर से दोहरा लेते हैं कुछ बातें कि हमने पढ़ा था कि सर ऐसा है, 2012 में जो पशु गणना हुई थी वो 19वीं पशु, पशु गणना थी और 2017 में 20वीं पशु गणना हो, होनी थी। कौन सी? 20वीं पशु गणना होनी थी, लेकिन 17 में प्रारंभ ना होके 2018 में ये प्रारंभ हुई, 2019 में आंकड़े आए, 20 का मतलब 20वीं पशु गणना। साहब हमारे पास ये, ये 19वीं पशु गणना है, यहां 5.77 करोड़ हमारे पास पशु थे जो घट के 5.68 करोड़ पशु रह गए थे, है ना। इसका मतलब 9 लाख की कमी हुई है, 9 लाख की कमी हुई है, एक पॉइंट लगभग छियासठ प्रतिशत के आसपास हमें कमी देखने को मिलती है। पशु संपदा में राजस्थान देश के दस पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत पशु रखता है। कितना? दस पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत पशु रखता है, ये ध्यान रखें। और पशु संपदा में दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। अब बात करते हैं साथियों हम लोग गोवंश की। देखिए गोवंश की बात करें तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि राजस्थान के जो पशु हैं उन पशु में लगभग 36% तो बकरी है। राजस्थान में सबसे ज्यादा पशु संपदा में कौन सी है? बकरी है। अगर हमसे दूसरे नंबर पर पूछे तो गाय है, चौबीस पॉइंट चौपन प्रतिशत, चौबीस पॉइंट चौपन प्रतिशत। और तीसरे नंबर पर पूछे तो भैंस है। कौन सी है? भैंस है। भैंस की बात करेंगे तो 24.11%। तो तीन जो पशु है मैंने बताया आप लोगों को, राजस्थान में सबसे ज्यादा जो पशु संपदा है वो बकरी की है और कितनी है? 36%। अगर 100 में से 100 पशु है तो बकरी कह रही है 36 तो हमें दे दीजिए।
गाय का जो प्रतिशत है वो चौबीस पॉइंट चौवन प्रतिशत है, भैंस का है वो चौबीस पॉइंट ग्यारह प्रतिशत। तीनों को बता दिया। आप देखिए आप लोग साहब, ये जो वृद्धि हुई है, आप देखिए सब जगह आपको कमी देखने को मिल रही है। हमारे पास दो, एक तो भैंस है ना, और एक आप लोगों के गाय, ये दो ऐसे हैं जहां वृद्धि देखने, इसमें पांच प्लस प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली और इसमें चार प्लस प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली। सबसे ज्यादा अगर वृद्धि हुई है 2012 से 2017 की तुलना में तो भैंस में हुई है लगभग साढ़े पांच के आसपास और दूसरे नंबर पे गाय के हुई है लगभग साढ़े चार के आसपास। तो ये मालूम होना चाहिए। साथियों हमारे पास में अब बात करते हैं, ये तो एक कॉमन बात हुई। अब गाय की प्रमुख नस्लें देखिए, आप लोगों को यहाँ राठी दिखाई दे रही है। ये जो इलाका है, ये इलाका, ये इलाका देख रहे हो आप लोग, यहाँ एक तरीके से उत्तरी राजस्थान हो गया, यहाँ राठी मिलती है। साथियों राठी दूध देने के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए राजस्थान की इन्हें कामधेनु कहा जाता है। राजस्थान की कामधेनु कहते हैं इसे, किसे? राठी को। और लाल सिंध और साहिवाल की ये मिश्रित नस्ल है, लाल सिंध व साहिवाल की मिश्रित नस्ल है कौन सी? राठी। ठीक है, हरियाणवी की खास विशेषता है कि इसकी मध्य की हड्डी उठी हुई होती है, मध्य की हड्डी उठी हुई होती है, मध्य की हड्डी उठी होती है। कहां मिलेगी? अब ये तय मान लीजिए आप लोग, शॉर्ट में बात कर रहे हैं हम लोग, पढ़ाने की स्पीड तेज है, विधि तेज है, मैटर कम नहीं है। तो ये इलाका यहाँ हरियाणा के चिपता वाला है, तो यही हरियाणा नस्ल मिलेगी। तो ये हरियाणवी नस्ल है, आप लोगों के विशेषता है मध्य की हड्डी उठी होती है। मेवाती आपके पूर्वी राजस्थान का इलाका है, विशेषकर खैरथल तिजारा वाला, अलवर वाला, अब डीग जिला बन चुका है ये। तो आप लोगों के इधर बात करेंगे हम लोग नागौरी। नागौरी ध्यान रखें, इसका जो उत्पत्ति स्थल माना गया है वो सुवालक प्रदेश माना गया है। कौन सा प्रदेश भाई? सुवालक प्रदेश माना गया है। और नागौरी नस्ल के जो बैल होते हैं वो बैल मजबूत कद काठी के होते हैं, मजबूत कद काठी के होते हैं। ठीक है, नागौरी नस्ल के जो बैल होते हैं वो क्या होता है? मजबूत कद काठी के होते हैं। नागौर नस्ल के बैल होते हैं वो मजबूत कद काठी के होते हैं। मालवी, मालवी नस्ल है साथियों, मालवा का पठार यहाँ है। अब तय मान लीजिए आप कोटा संभाग में मिलेगी और कोटा संभाग में जो मिलेगी वो इस इलाके में मिलेगी, है ना, यहाँ पे। तो आप लोगों के मालवी। अब मालवी की खास विशेषता है कि सर ये बाहर वाहक नस्ल है। बिल्कुल भाई, क्लास को लाइक शेयर करते रहें, क्लास को लाइक शेयर करते रहें, हौसला बढ़ाते रहें साहब, हौसला बढ़ाते रहें, हौसला बढ़ाते रहें। क्लियर? तो माल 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 खाएगा जो भारी हो जाएगा, यानी हम इसे कहेंगे बाहर वाहक नस्ल, बाहर वाहक नस्ल कहेंगे। ठीक है, इसके बाद गिर। देखिए गिर के वन सौराष्ट्र प्रदेश गुजरात में है, तो उत्पत्ति वहां है और यहां से इधर आ जाएंगे तो यहां ये नस्ल पाई जाती है। इस गिर नस्ल को हम लोग अजमेरा या अरेंडा भी कहते हैं। आपसे पूछेगा, चार नस्लें दे देगा और चार नस्ल देके आप लोगों से इलाका पूछेगा ये नस्ल कौन से इलाके में, जैसे राठी उत्तरी इलाके में, हरियाणवी हरियाणा के चिपते हुए, मेवाती पूर्व में, नागौरी नागौर के आसपास के भाग में, मालवी मालवा के पठार के चिपता हुआ भाग में, गिर दक्षिण से प्रवेश करेगी, सलूम्बर डूंगरपुर ऐसे होते अजमेर तक पहुंच जाएगी, उपनाम अजमेर रेंडा हो गया। सांचौर नस्ल हमारे पास कहां मिलेगी? सांचौर जिला बन गया। क्लियर? ऐसे पूछेंगे आप लोग सवाल। दोहरा लीजिए, दोहरा लीजिए, दोहरा लीजिए। चले अब देखिए, सांचौर यहां हो गई। कांकरेज है, ये कच्छ का रन पड़ता है गुजरात, वहां से। यदि आपसे पूछा है द्विपरियोजनीय नस्ल, द्विपरियोजनीय नस्ल कि साहब द्विपरियोजन नस्ल कौन सी है? दो उद्देश्यों के लिए, दूध के लिए भी, और आप लोगों से पूछे आप लोगों के बाहर वाहक नस्ल भी। मजबूत कद काठी के तो आप लोगों को नागौरी बैल है, लेकिन दोनों उद्देश्यों के लिए अगर कोई नस्ल पाली जाती है, ठीक है, दोनों उद्देश्यों के लिए कोई नस्ल, वो कांकरेज नस्ल है। थार पार कर आप लोगों के ये इलाका आप लोगों का कुछ पाकिस्तान का सिंध प्रांत आ जाएगा, इधर आपका मालानी क्षेत्र आ जाएगा, दोनों इसकी उत्पत्ति स्थल है, तो इधर का इलाके में यहां हमारे पास में थार पारकर नस्ल मिलेगी। तो गाय की नस्ल हमारे पास राठी, कामधेनु, हरियाणवी मध्य की हड्डी, सुवालक प्रदेश में नागौरी बैल, बैल मजबूत कटकाठी के होते हैं, मालवा मालवी आपके नीचे से गिर नस्ल, आपके सांचौर नस्ल हो गई, कांकरेज नस्ल दो उद्देश्यों के लिए पाली जाती है, बाहर वाग नस्ल भी है। थार पारकर नस्ल की बात करें, ये आप लोग यहां मिलेगी, सिंध प्रांत और मालानी क्षेत्र इसको उत्पत्ति स्थल है। तो इस तरीके से बने रहिए आप लोग, अच्छा अध्ययन हम लोग करेंगे, अच्छे स्कोर की तरफ हम लोग बढ़ेंगे साथियों। राम राम आप सभी को, धन्यवाद, thank you.